कांग्रेस और जेडीएस ने परिवारवाद की पूरी फौज उतार दी है। जी हाँ, राज्य में 12 मई को वोटिंग होना है। 2655 उम्मीदवार मैदान में है। अगर राजनीतिक दलों के सगे संबंधियों की बात करें तो बावन को चुनावी मैदान में उतारा है। अब सवाल ये, क्या कर्नाटक में परिवारवाद चल रहा है? कांग्रेस हो या बीजेपी, परिवारवाद दोनों की संस्कृति बन गई है। इसी पर बात करने के लिए न्यूज रूम में हमारे साथ मौजूद है दो बेहद खास मेहमान, बीजेपी प्रवक्ता रजनीश अग्रवाल और साथ ही कांग्रेस के प्रवक्ता पंक रवि सक्सेना जी। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। लेकिन सबसे पहले सवाल रवि जी आप ही से पूछूँगा कि क्या कांग्रेस की संस्कृति बन गई है ये?
नहीं देखिए, वंशवाद की जहाँ तक बात होती है तो उस मामले में मेरा हमेशा यह कहना है कि जब हम लोकतंत्र में जाते हैं तो लोकतंत्र में जो लोग या जनता जिसको चुनती है वही राज्यसभा लोकसभा में जा सकता है, वही विधानसभा में आ सकता है। तो आप जब तक काबिल नहीं होंगे, जब तक आप योग्य नहीं होंगे, जब तक आप जनता की नज़रों में एक नेता के रूप में स्थापित नहीं होंगे, एक काम करने वाले व्यक्ति के रूप में स्थापित नहीं होंगे।
आप नहीं मानते आपके पार्टी में परिवारवाद नहीं है?
नहीं, मेरे परिवार, मेरे, मेरी कांग्रेस पार्टी में कोई परिवारवाद नहीं है। जो लोग भी हैं सब चुन के आते हैं। और चाहे राहुल गांधी जी हों, चार बार के लोकसभा सदस्य हैं, चार बार अमेठी के लोगों ने उन्हें चुना है, तभी वो लोकसभा में पहुंचे, किसी की मेहरबानी से नहीं पहुंचे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया जी किसी की मेहरबानी से लोकसभा में नहीं पहुंचे हैं। शिव, शिवपुरी गुना की जनता ने उनको लाखों लाख मतों से जिताया है, तब वो लोकसभा में पहुंचे हैं। तो मैं समझता हूं ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो कि किसी की मेहरबानी से लोकसभा या विधानसभा में पहुंच सकता है। तो उसके लिए योग्यता होना चाहिए। आप किसी परिवार से आते हैं, हो सकता है उसमें आपको एक लोकप्रियता मिल सकती है, आपको नाम, नेम एंड फेम मिल सकता है, बट आपको जीत के तो जनता के वोट से ही जाना पड़ेगा, बगैर उसके आप जा नहीं सकते हैं। तो मैं समझता हूं वंशवाद जैसी कोई बात होती नहीं है। आप अगर पुराना ज़माना देखें तो उसमें वंशवाद होता था कि एक राजा का बेटा ही दूसरा गद्दी पे बैठेगा, जो वहाँ के राजे महाराजे हैं उनके पुत्र ही गद्दी पे बैठेंगे, राजपाट संभालेंगे, कोई जनता का व्यक्ति नहीं संभाल सकता है। पर मैं समझता हूँ कि वंशवाद उसी को कहा जाता है। पर जो लोग जनता से चुन के जाते हैं, जनता के माध्यम से, जनता के वोट से चुनकर लोकसभा में जाते हैं, विधानसभाओं में जाते हैं, मैं समझता हूं उन पर वंशवाद का आरोप लगाना बिल्कुल ठीक नहीं है। चा, चाहे आप कर्नाटका की बात करें, चाहे आप मध्य प्रदेश की बात करें, चाहे आप <clears throat> गुजरात की बात करें, हर जगह आप देखें भारतीय जनता पार्टी के भी काफ़ी नेताओं के, मैं समझ, अभी मेरे पास फहरिस्त है
कर्नाटक में तो कांग्रेस ने सगे संबंधियों को टिकट दिया है।
न, मैंने कहा ना, सगे संबंधी को टिकट तब दिया है जैसे एक व्यक्ति वहां है, जैसे सगे संबंधी आप कह सकते हैं, वो हैं हमारे मुख्यमंत्री सिद्धरमैया जी के पुत्र को, बाकी और तो हमने किसी को दिया नहीं है। अब जबकि रेड्डी बंधुओं की जो कि भ्रष्टाचार में गले गले तक डूबे थे, जेल में बंद थे, उनके सात लोगों को, इनके परिवार के सात लोगों को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है, येदियुरप्पा जी के बच्चे को उन्होंने टिकट दिया है। तो मैं समझता हूं वो जीत के जाएंगे तो ही वो लोकसभा में पहुंच सकते हैं। वहां की जनता अगर उनको जिताएगी तभी वो लोकसभा में, विधानसभा में पहुंचेंगे, बाकी तो मैं समझता हूं पहुंच नहीं सकते हैं। चाहे वो येदियुरप्पा जी के बच्चे हों, चाहे सिद्धरमैया जी के हों, चाहे विश्वेश्वरैया जी के हों, किसी के भी बच्चे हों। चाहे मैं समझता हूं कि मैं राहुल गांधी जी भी जब तक अमेठी की जनता उनको चुन के नहीं भेजेगी तब तक वो लोकसभा में नहीं जा सकते। चाहे मोदी जी कहीं से भी बात कर लें, दो दो स्थान से चुनाव लड़े थे, वाराणसी से लड़े थे, बड़ौदा से लड़े थे, दोनों जगह से जनता ने जिताया, तभी वो लोकसभा में पहुंच पाए।
ठीक है, सिद्धरमैया भी दो सीट से लड़ रहे हैं, बीजेपी की संस्कृति बन गई है अग्रवाल।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी में परिवारवाद और वंशवाद कभी नहीं है, बल्कि हम अपने राजनीतिक तौर पर लगातार इस बात का विरोध करते हैं और ये खुलेआम करते हैं। और अगर हमारे इस चरित्र का और आचरण का कोई अंतर है तो जनता भी देखती है, जनता भी समझती है। एक बात बहुत महत्वपूर्ण है, जो एक बात कही गई कि लोकतंत्र में जनता जिता के भेजती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ही नहीं, कांग्रेस ही नहीं, तमाम राजनीतिक दल संविधान की एक व्यवस्था है। हमने पार्टी आधारित संसदीय लोकतंत्र स्वीकार किया है। पार्टी टिकट देती है, पार्टी टिकट किसको दे रही है वो महत्वपूर्ण है। और पार्टी अगर केवल और केवल वंश के आधार पर ही योग्यता समझ रही है तो इसका मतलब है कि लोकतंत्र का अपहरण हो रहा है। लोकतंत्र के नाम पर अपने पारिवारिक गुरुओं को स्थान देने का काम हो रहा है और जनता इसे कई बार मजबूरी में पार्टी के नाम पर स्वीकार भी कर लेती है और कई बार बुरी तरह से नकारती भी है। लेकिन पार्टियों की अपनी जिम्मेदारी है, राजनीतिक दलों की अपनी जिम्मेदारी है। भारतीय जनता पार्टी इस बात का लगातार विरोध करती है। जिन लोगों के, जिन नेताओं के नाम कांग्रेस की तरफ से अभी सुनाए गए, वो उनको सीधे टिकट दिए गए। वो कभी सीधे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तरह नीचे से काम करके उठ के आए हों तो समझ में आए। हमारे जो नाम लेते हैं, मध्य प्रदेश में भी जो नाम लेते हैं, वो छात्र राजनीति, युवा राजनीति और तमाम जो सीढ़ियां होती हैं वहां से ऊपर से चल के आते हैं।
कहां से लाते हो आप, इतना झूठ कहां से बोलते हो?
और इसलिए ये बहुत जरूरी है।
रमन, रमन, रमन जी का जो बच्चा है वो लोकसभा में क्या नीचे से काम करके गया है? वो तो ऊपर से आया ना पैराशूट से। आपके शिवराज जी के सुपुत्र जो हैं वो आज उनकी लॉन्चिंग हो रही है, वो जा रहे हैं, सभाएं कर रहे हैं, तो क्या उनकी लॉन्चिंग नहीं हो रही है? और मैं आपको बताऊं, राजनारायण सिंह जी के बच्चे हैं, किसका बच्चा है जो कि आज लोकसभा में या विधानसभा में नहीं है?
और आप अगर इस तरह की बातें कर रहे हैं तो मैं समझता हूं आप सरासर झूठ बोलते हैं जनता के सामने, क्योंकि आपकी पार्टी का नाम ही है भारतीय झूठ पार्टी। आप इतना ब्लंटली झूठ बोलते हैं कि लोगों को लगता है कि आप सच बोल रहे हैं, जबकि वो सत्यता नहीं है। कम से कम पचास लोगों की मेरे पास लिस्ट है जो कि भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, उनके पुत्रों को टिकट दिया गया, कुछ जीते हैं, कुछ हारे हैं, कुछ पहुंच पाए हैं, कुछ नहीं पहुंच पाए हैं।
लेकिन रवि सक्सेना जी, कांग्रेस पर भी वंशवाद का शुरू से ही आरोप लगता रहा है।
पर देखिए, मैंने आपको कहा वंशवाद की कोई बात नहीं होती है, बात होती है योग्यता की। अगर आप योग्य हैं तो आपको वहां की क्षेत्र विशेष की जनता चुन के भेजेगी, अगर आप योग्य नहीं हैं तो आपको वो समाप्त कर देगी, आपको हरा देगी, आपको आपका जो राजनीतिक कैरियर है उसको पूरी तरह से शून्य पे लाके।
आप नहीं चाहते कि एक छोटा सा कार्यकर्ता भी बड़े पद पर जाए? अगर विधायक और सांसद के बेटे इस पद पर जाएंगे तो फिर आपका क्या होगा? चिंता आपकी भी है सक्सेना जी, आप प्रवक्ता हैं,
कौन कौन नहीं कौन, मैं मैं आपको यह कहना चाहता हूं, कौन कौन ऐसे लोग हैं?
या आप नहीं बैठना चाहते बड़े पद पर, या प्रवक्ता ही रहेंगे आप?
निश्चित रूप से निश्चित रूप से मैं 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 भी लड़ना चाहता हूं चुनाव, और पार्टी मुझे भी दे सकती है। और ऐसे हजारों हजार कार्यकर्ता हैं जिनको दिया गया है और शून्य से लेके लोग मुख्यमंत्री के पद तक पहुंचे हैं। कौन ऐसा नहीं है जो कि मुख्यमंत्री के पद पर आ, किसी के घर से परिवार से आया है, सब जीत के आए हैं। कोई गरीब के परिवार से आया है, कोई मजदूर के परिवार से आया है, कोई आ, घर में घरेलू काम करने वाली महिला का पुत्र तक हमारे यहाँ बड़े बड़े पदों पर पहुंचे हैं। तो मैं समझता हूं ऐसी कोई बात नहीं है, ये केवल और केवल बीजेपी का एक प्रोपोगंडा है, एक प्रचार है कि ऐसा कांग्रेस पार्टी करती है। जबकि अगर आप देखें तो अधिकांशतः भारतीय जनता पार्टी के नेता अपने पुत्रों को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं, उनको मुख्यमंत्री बनाने में लगे हैं, उनको मंत्री बनाने में लगे हैं, उनको राज्यसभा में पहुंचाने में लगे हुए हैं।
बिल्कुल, कई एग्जाम्पल है अग्रवाल जी।
देखिए, पहली बात तो ये है कि जब मैं बोलूं तो आप क्षमा करिएगा, मुझे बोलने दें, अन्यथा आप वन टू वन कर लें, है ना। दूसरी बात यह है कि आ, मुझे गलती हो गई मुझसे। राहुल गांधी जी सर्वमान्य, विशेषज्ञ, बुद्धिमान, विजनरी लीडर हैं और इसी नाते कांग्रेस ने उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया है।
कम से कम मोदी जी से तो हैं, मोदी जी जितना झूठ बोलते हैं, उतना प्रपंच रचते हैं, उसके हिसाब से तो हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आपके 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 जो दर्शक हैं, जो देख रहे होंगे डिजिटल माध्यम से, वो निश्चित रूप से समझ रहे होंगे और वो जानते होंगे।
आप पे हंस भी रहे होंगे कि आप राहुल गांधी जी के लिए जिस तरह की भाषा का प्रयोग करते हैं, आप चाहते हैं कि मोदी जी के बारे में भी आपका अपोनेंट उस तरह की बात करे।
मैं दोहरा देता हूं, जिस तरह की भाषा मैं मैं मैंने भैया मैंने तो कोई गलत नहीं कहा, मैंने तो कहा राहुल गांधी विजनरी लीडर हैं।
आपका एक चरित्र बन गया है कि आप दूसरे नेताओं को आप आके यहाँ पर राष्ट्रपति चालू करते हैं और फिर ये चाहते हैं कि हमारे नेताओं के लिए भी उसी तरह से लोग यहाँ पर आए।
अरे भैया, मैंने तो नहीं कहा कुछ भी, मैं तो कह रहा हूं कि राहुल गांधी विजनरी लीडर हैं।
आप लोग सुपारी लेके आते हैं, मुझे लगता नहीं है कि आप मोदी जी के हितैषी हैं, आप शिवराज जी के हितैषी हैं, या आप जो है अपने हितैषी हैं। हमेशा आप लोग आते हैं दूसरी पार्टी के बड़े नेताओं को आप जो है भला बुरा कहना चालू करते हैं, उसकी प्रतिक्रिया के रूप में आपके नेताओं को हमको बुरा कहना पड़ता है। आप अपनी बात कहिए, आप अपनी बातों को करिए।
ठीक है सक्सेना जी, पूरी बात रख देंगे।
उसके स्थान पर आप हमेशा जो है सोनिया जी की बात करने लगेंगे, राहुल जी की बात करने लगेंगे। अरे आप अपनी बात कीजिए कि आपने अभी तक क्या किया है, आपका चरित्र क्या है, आपका चाल क्या है, आपकी आपकी भाषा क्या है।
ठीक है, सक्सेना जवाब ले लेते हैं।
मैंने कहा, जो कहा मैं फिर दोहरा देता हूं, मैंने कोई गलत गंदा शब्द नहीं कहा। मैंने कहा राहुल गांधी जी सर्वमान्य, विजनरी, बुद्धिमान, विवेकपूर्ण नेता हैं और वो उनके इस बुद्धि कौशल्य से, राजनीतिक कौशल्य से देश वाकिफ है, दुनिया वाकिफ है। उनको इसको वंशवाद नजर नहीं आता, उनको बहुत मुबारक हो। भारतीय जनता पार्टी वंशवाद का विरोध करती है और भारतीय जनता पार्टी के भीतर भी अगर कोई इस प्रवृत्ति को ठीक मानते हैं तो भारतीय जनता पार्टी इसको संगठन के तौर पर कतई स्वीकार नहीं करने वाली।
आपकी क्या राय, आप इसे सही मानते हैं?
एक मैं बिल्कुल नहीं, परिवारवाद लोकतंत्र में नव सामंतवाद है, इसे किसी कीमत पर भी नहीं स्वीकारा जाना चाहिए। नए लोग आए, अच्छे लोग आए, समझदार लोग आए, लोकतंत्र में जो स्वीकार हों, जनता को स्वीकार हों, ऐसे लोग आए। और इसमें केवल इस बहाने से नहीं कि हम तो जनता के बीच भेज रहे हैं, जीत कर आएगा तो माना जाएगा कि वो योग्य था, नहीं। राजनीतिक दल की जिम्मेदारी होती है कि वो ठीक व्यक्ति का, ठीक कार्यकर्ता का चयन करे जो ठीक प्रतिनिधित्व उस क्षेत्र से जनता को दे सके। और ये जरूरत है, अगर इसको कोई भी राजनीतिक दल हो, चाहे भाजपा हो या कांग्रेस हो, सपा, बसपा, झामुमो, सपा, कोई भी पार्टी हो, वो इसको स्वीकार नहीं करेगी, जनता नकार देगी, दल के नाते नकार देगी। जो गलतियां कालांतर में कांग्रेस ने की हैं, जनता ने नकारी हैं। अगर हम करेंगे तो जनता हमें नकार देगी।
बिल्कुल अग्रवाल जी, फिर क्या वजह थी कि सात रेड्डी बंदियों को टिकट दे दिया गया कर्नाटक में?
देखिए, ये जो भ्रम फैलाया जा रहा है, आप उसको सब में देख सकते हैं, क्योंकि टिकट जो देते हैं भारतीय जनता पार्टी की भी पोर्टल पर हैं और विधानसभा चुनाव के मद्देनजर इलेक्शन कमीशन की साइट पर भी सारे नाम हैं। भारतीय जनता पार्टी ने,
भ्रष्टाचारी येदियुरप्पा आपका मुख्यमंत्री का चेहरा है कर्नाटक में, और यही रेड्डी बंधु जो कि जेल में बंद थे वो आज उनके साथ सगे संबंधियों को वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है। ये आपका चाल चरित्र और चेहरा है। आप इस चेहरों को रख के सामने अगर चुनाव में जा रहे हैं तो आपकी भारतीय जनता पार्टी आपको मुबारक, आपका चाल चरित्र और चेहरा आपको मुबारक, आपके आदर्श आपको मुबारक, आपकी जिसे कहना चाहिए कि विचारधारा जो है वो आपको मुबारक। अगर आप इसी विचारधारा पे चल रहे हैं तो ये आपको मुबारक हो।
कांग्रेस लगातार आरोप लगा रही है अग्रवाल जी कि चुनाव जीतने का फॉर्मूला बीजेपी ने यह अख्तियार कर लिया। क्या ये फॉर्मूला है या वाकई क्योंकि आरएसएस इससे नाराज है, वो कड़े नियम लेने की तैयारी में है, इस पर रोक लगाने की?
देखिए मैंने कहा, देखिए मैंने आपसे बहुत स्पष्ट कहा, मैं अपनी बात दोहरा रहा हूं कि लोकतंत्र में राजनीतिक दल के नाते हमारी अपनी जिम्मेदारियां हैं और वो जिम्मेदारियां हमें पूरी निभानी ही होंगी, चाहे वो वंशवाद का मुद्दा हो, चाहे वो भ्रष्टाचार का मुद्दा हो। और जनता को हम फेस कर रहे हैं, जनता के सामने, और इन्हीं मुद्दों के आधार पर जनता के सामने हैं। हम अलग से कोई मुद्दा नहीं लेके आए। और अगर इन मुद्दों पर हम भी बेकार हैं तो जनता हमें परखेगी, लेकिन राजनीतिक दल के नाते ही हमारी जिम्मेदारी है कि इन मुद्दों पर हम लोकतंत्र का अपहरण ना करें। और इसीलिए मैंने कहा, कोई भी बात कहने से पहले चार बार राजनीतिक दल को विचार करना होगी, सोचना होगी। जिन्होंने नहीं किया, जनता उनको नकार रही है, जगह जगह नकार रही है। 22 राज्यों में नकारा, देश में 2014 में नकारा, उसके पहले नकारा।
उत्तर प्रदेश से कितने साल से गायब हैं, बिहार में कितने साल से गायब हैं, गुजरात में कितने साल से गायब हैं, पंद्रह साल से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में गायब हैं। अगर सुधर गए तो ठीक है, जनता विपक्ष के नाते भी ठीक भूमिका देगी, नहीं सुधरे तो जनता तो अपना उपयोग।
साठ साल का गाना क्यों गाते हैं आप कि साठ साल से तो कांग्रेस पार्टी की सरकार है। अगर आप इतने ही दूध के धुले हैं और इतना ही जनता ने आपको पसंद किया है तो साठ साल तक आप क्यों दरकिनार करते गए, रखे गए इस देश की जनता के द्वारा? इतने ही आप बड़े चरित्रवान लोग हैं, इतने ही आदर्शवादी लोग हैं, तो क्यों नहीं आपके आदर्शों को, आपके चरित्र को लोगों ने स्वीकार किया और आपको सत्ता के मुहाने पे पहुंचाया? आज आप एन केन प्रकारेण सत्ता का अपहरण कर रहे हैं, चाहे गोवा हो, गोवा हो, चाहे बिहार हो, चाहे मिजोरम हो, चाहे मणिपुर हो, आप जिस तरह के से सत्ता का अपहरण कर रहे हैं, जिस तरह से खरीद फरोख्त कर रहे हैं, क्या इस देश की जनता देख नहीं रही है कि आपका क्या चाल चरित्र और चेहरा है? आप बात क्या करते हैं, करते क्या हैं, दिखाते क्या हैं और होते करते क्या हैं? आपका दिख रहा है ना सारा पूरे देश की जनता को कि आप कहते क्या हैं, करते क्या हैं, दिखाते क्या हैं, बताते क्या हैं और करते क्या हैं, ये सामने आपके दिखता है। हर जगह आप जो है इस लोकतंत्र का अपहरण कर रहे हैं, जो बहुमत आ रहा है उसको आप नकारते हैं। जहां आपके दो सीट नहीं है वहां पे आप सरकार बनाते हैं पैसे के दम पे, धन बल पर, बाहुबल पर। तो आप क्या समझते हैं कि जनता समझती नहीं आपके इस चरित्र को?
अग्रवाल जी, ठीक है अग्रवाल जी,
देखिए, मैं तो पहले भी कहा, मैं फिर दोहराता हूं, वंशवाद किसी भी रूप में इस देश को स्वीकार नहीं होगा।
आपके कई नेता के मैं नाम गिना सकता हूँ अग्रवाल जी, जिनके बेटे भी मंत्री हैं।
हमारी लड़ाई, मैंने कहा, मैंने कहा आपसे कि वंश के आधार पर चयन भारतीय जनता पार्टी नहीं करती, नहीं करेगी। एक भी मुख्यमंत्री देश में, 22 राज्यों में सरकार है, एक भी उप मुख्यमंत्री, एक भी प्रदेश अध्यक्ष वंश के आधार पर, राष्ट्रीय अध्यक्ष तो छोड़ दीजिए, प्रधानमंत्री तो छोड़ दीजिए, हमने विचार किया हो तो बताइए। लेकिन कांग्रेस में शुरू दिन से तय है कि राहुल गांधी राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे सोनिया गांधी के बाद में, इसलिए सबको पता है।
यूपीए टू में राहुल गांधी
और या तो वो, अब यार आप वन टू वन कर लिया करो यार, मेरे को मत बुलाया करो प्लीज।
दस साल तक मनमोहन सिंह जी इस देश के प्रधानमंत्री रहे।
बोलिए बोलिए अग्रवाल जी बोलिए।
मैंने कहा, और ये इतिहास में दर्ज है। और सबसे बड़ी बात है कि आपके डिजिटल चैनल के माध्यम से आपका पढ़ा लिखा यूथ या जो भी वर्ग देख रहा है वो समझता है कि वंशवाद की हामी पार्टी कौन है और वंशवाद की विरोधी पार्टी कौन है। और मैं फिर दोहराता हूं, अगर कांग्रेस की इस वंशवाद की प्रवृत्ति का भाजपा अनुसरण करेगी तो भाजपा को भी नुकसान लोकतंत्र में होगा। इसलिए इस प्रवृत्ति से भारतीय जनता पार्टी को भी बचना होगा।
सक्सेना जी ने कहा ना कि दस साल से मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, चाहते तो राहुल गांधी को कुर्सी पे बैठा दे।
देखिए भैया, आपने मीडिया प्रभारी जो बारू जी थे उनकी किताब पढ़ी है, उनकी किताब में लिखा है, वो ऑथोराइज पर्सन थे ना, उन्होंने कहा कि यूपीए की चेयरपर्सन सोनिया गांधी जी के यहाँ सरकार की फाइलें जाती थी।
इतना झूठ, इतना प्रपंच, हमेशा आप, आप ये नहीं तो वो, वो नहीं तो वो नहीं, हमेशा इस तरह का झूठ बोलकर आप जो है राजनीति करना चाहते हैं, इससे लोगों को भरमाना चाहते हैं।
और ये अगर है तो ये उसमें, उसमें कोर्ट में, अरे यार ये मुझे लगता है कि उसमें जाके अगर इनको लगता है कि उन्होंने झूठ बोला तो कोर्ट में जाके मानहानि का दावा प्रस्तुत कर देना चाहिए।
कब तक आप करोगे इस तरह? जिनका मान ही नहीं है उनके पे क्या हानि होगी?
कोर्ट पर प्रतिबंध, अब अब हमें नहीं पता सोनिया गांधी जी का मान है कि नहीं है।
हम आपके लिए कह रहे हैं, आपका मान ही नहीं है, इतना झूठ बोलते हैं आप लोग, इतना पता चलते हैं।
नहीं, मेरी थोड़ी कह रहा हूं, मैं तो सोनिया गांधी जी की कह रहा हूं। अरे मैं तो मैं, मेरे छोड़िए, मैं तो सोनिया गांधी की कह रहा हूं।
आप सोनिया जी की बात, सोनिया जी कांग्रेस की अध्यक्ष हैं, कांग्रेस की अध्यक्ष है वो।
सोनिया गांधी को मानहानि का दावा ठोक देना चाहिए, और मेरा है कि नहीं है ये मैं अपना फैसला कर लूंगा, लेकिन सोनिया गांधी का अगर मानहानि हुई है तो उनको दावा ठोकना चाहिए कि उनके पास फाइलें नहीं आती थी। और ये तमाम लोग ये बात स्वीकार कर चुके हैं।
आप कहिए, आपके ऊपर नहीं हुआ होगा तो आपको मालूम पड़ेगा।
अध्यादेश फाड़ा था मीडिया के सामने, राहुल गांधी ने अध्यादेश लाए थे, अध्यादेश फाड़ा था, बाद में वो वापस हो गया, कि सबने देखा था, आप मीडिया के लोगों ने दिखाया था। तो ये भली बात ही सबको पता है कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी की भूमिका क्या थी, सोनिया गांधी जी राहुल जी की भूमिका क्या थी, और ये सच आज का यूथ बहुत अच्छे से जानता है।
देखिए, अगर राहुल गांधी जी ने कोई गलत अध्यादेश आया है तो संगठन का सर्वोपरि होता है, संगठन को वो स्वीकार नहीं था, इसलिए हमने उसको डिस्कार्ड किया, उसको फाड़ा नहीं, उसको केवल ये कहा था कि ये बकवास है, इस चीज को हमको स्वीकार नहीं है, संगठन के रूप में हम इसको स्वीकार नहीं करेंगे। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का बात है, मैं अपने प्रिय मित्र को बताना चाहता हूं कि 10 साल तक यूपीए सरकार में मनमोहन सिंह जी, जो एक बहुत ही गरीब परिवार से निकल कर आए थे और बहुत विद्वान थे, दुनिया के सबसे बड़े अर्थशास्त्रियों में जिनका नाम था, वो देश के प्रधानमंत्री रहे हैं। ना तो सोनिया जी बनी है, ना राहुल जी बने। हम चाहते तो राहुल जी कभी भी देश के प्रधानमंत्री बना सकते थे, पर ऐसा नहीं किया, क्योंकि जो देश हित में था उस समय वो हमने किया। और आप अगर पहले देखें तो नरसिम्हा राव जी प्रधानमंत्री थे। राहुल राजीव गांधी जी के बाद इस देश के अंदर गांधी नेहरू परिवार से कोई भी व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री नहीं बना है, जबकि हम जी जी
नकुलनाथ जी की कुर्सी क्या कर रही थी अभी कमलनाथ जी के मंच पर? नकुलनाथ जी उनके बेटे की
नहीं, नकुल नाथ आए हैं अपने, उनके पिता का आज फंक्शन था, वो उन्होंने पदभार ग्रहण किया, परिवार के लोग आते हैं, उसी परिवार की तरह वो आए थे।
कयास तो लगाया ना, क्या वो चुनाव लड़ेंगे?
बिल्कुल, मैं, उन्होंने मना किया है कि मैं कोई चुनाव वुनाव नहीं लड़ रहा हूं, मैं तो मेरे पिता आज पदभार ग्रहण कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से परिवार के लोग आए हैं, उसमें मैं भी आया हूं।
ठीक है, तो बीजेपी हो या कांग्रेस, दोनों ही पार्टी बोल रही है कि परिवारवाद और वंशवाद हमारी पार्टी में नहीं है, लेकिन फैसला जनता को करना है कि क्या विधायक और सांसद के बेटे ही उस पद पर बैठेंगे या फिर एक आम नागरिक या फिर एक कार्यकर्ता को भी बड़ा पद नसीब होगा। न्यूज रूम लाइव में फिलहाल इतना ही। आप जुड़े रहिए Dainik Bhaskar डॉट कॉम के साथ। साथ ही बहुत बहुत शुक्रिया अग्रवाल जी, आपने Dainik Bhaskar डॉट कॉम के लिए वक्त निकाला, और रवि सक्सेना जी आपके लिए भी।